Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, वेटनरी के ऑल इंडिया कोटा के सेकंड राउंड का रिजल्ट आ चुका है। इस Video में मैं आपको category wise, college wise cut off बताऊंगा कि कौन से रैंक पर कितने मार्क्स पर कौन सा कॉलेज मिला है। तो सबसे पहले हम यूआर कैटेगरी की बात करें तो 536 मार्क्स, ये 536 मार्क्स पर ही ओबीसी की कट ऑफ गई है। एससी कैटेगरी की बात करें तो 423 और एसटी कैटेगरी की बात करें तो 417 कट ऑफ रही है। अब हम आपको college wise cutoff बता देता हूं। तो यूआर कैटेगरी में जिस कैंडिडेट के 58,511 रैंक था, 536 मार्क्स पर college of veterinary sciences and animal husbandry Aizawl Mizoram का मिला है। ये सेम कॉलेज ओबीसी कैटेगरी जिसके 58,668 रैंक थी, 536 मार्क्स थे, उसको भी सेम कॉलेज मिला है। अब हम बात करते हैं इसमें यूआर कैटेगरी में प्राइवेट कॉलेज की। तो ये जो पांच प्राइवेट कॉलेज हैं उसमें जिस कैंडिडेट के 65,616 रैंक था, 527 मार्क्स थे, उसको private college Mahatma Jyotiba Phule college of veterinary and animal sciences Chomu Jaipur का प्राइवेट कॉलेज मिला है। तो ये तो बात हो गई जनरल और ओबीसी कैटेगरी की। अभी हम एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी में जिस कैंडिडेट के 1,59,457 रैंक था, 423 मार्क्स थे, उसको college of veterinary sciences and animal husbandry Aizawl Mizoram का मिला है। इसके बाद में प्राइवेट की हम बात करें तो एससी कैटेगरी में private college Aravalli veterinary college Sikar का मिला है, जिस कैंडिडेट के 1,63,452 रैंक थी, मार्क्स थे 419, उसको ये कॉलेज मिला है। एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी में जिस कैंडिडेट के 1,65,695 यानी कि 1,65,695 रैंक वाले कैंडिडेट जिसके मार्क्स थे 417, 417 मार्क्स वाले कैंडिडेट को राजीव गांधी पुडुचेरी का कॉलेज मिला है। एसटी कैटेगरी में प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो जिस कैंडिडेट के 1,74,809 रैंक था, जिसके मार्क्स थे 409, 409 मार्क्स वाले कैंडिडेट को Mahatma Jyotiba Phule college of veterinary and animal sciences Chomu Jaipur का मिला है। तो ये category wise cutoff थी जो मैंने आपको गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों कॉलेज के लिए बता दी है। आ, बाकी इसका सेकंड राउंड का रिजल्ट आ चुका है। मॉपअप राउंड का एक राउंड और बचा है। मॉपअप राउंड का रिजल्ट इसकी रिपोर्टिंग के बाद में आएगा, तो जो भी अपडेट होगी हम आपको बाद में इन्फॉर्म।